हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी लोग का आपके अपने channel supporting of Pharmacy में। दोस्तों, जैसे कि आप लोग जान रहे हैं, बी Pharmacy फिफ्थ सेमेस्टर वालों का Pharmacognosy सेकंड का यूनिट फर्स्ट चल रहा है। तो इसके पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने सिकमिक एसिड Pathway का ट्रिकी वीडियो लेके आया है, जिसमें मैंने 10 मिनट के अंदर आप लोग को सिकमिक एसिड Pathway को एकदम अच्छे तरीके से तैयार करने का ट्रिक बताया है। तो अगर आप लोगों ने वो लेक्चर नहीं देखा हो तो जाके हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिए, उसका लिंक दिया गया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके सिकमिक एसिड Pathway का ट्रिकी वीडियो जरूर देख लेना, क्योंकि एक बार वीडियो को देख लेंगे तो आई होप 70% तो आप लोग का वीडियो में ही तैयार हो जाएगा। ठीक, तो बात करते हैं आज acetate Pathway या फिर इसको बोलते हैं amp pathway. और amp pathway का फुल फॉर्म होता है acetate mevalonate pathway. ठीक, तो बात करते हैं acetate mevalonate pathway या फिर acetate Pathway होता क्या है और इसके कैसे कैसे होते हैं। तो ये ट्रिक से हम लोग याद करेंगे तो ही हम लोग का याद होगा, अगर रटने की कोशिश करेंगे तो हम लोग का नहीं याद होगा। ठीक, तो सबसे पहले बात करते हैं कि acetate Pathway हमारा कब डिस्कवर्ड किया गया था। तो सबसे पहला पॉइंट आप लोग थोड़ा सा यहाँ पे देख लीजिए, the amp pathway was first discovered by 1950 after the knowledge of radioactive isotope. सबसे पहले यह डिस्कवर्ड किया गया था 1950 में। सबसे पहले यह किया गया था 1950 में after the knowledge of radioactive isotope. Radioactive isotope के नॉलेज के बाद ये हमारा सबसे पहले डिस्कवर्ड किया गया था amp pathway. ठीक, अब देखिए amp pathway जो होता है, amp pathway को हम एक नाम से और भी जानते हैं जिसको बोलते हैं टर्पिनोनॉइड Pathway या फिर इसको बोलते हैं आइसोप्रीन Pathway. तो इसके बारे में कैसे लिखेंगे ये भी देख लेते हैं। तो देखिए AMP pathway is also known as terpenoid and या फिर इसको बोल सकते हैं हम लोग टर्पिनोनॉइड Pathway या फिर आइसोप्रीन Pathway. ठीक, लिखा गया है iso sorry AMP pathway is also known as terpenoid pathway या फिर आइसोप्रीन Pathway. तो amp pathway को, एसिटिल टर्पिनोनॉइड Pathway को हम लोग बोल सकते हैं टर्पिनोनॉइड Pathway या फिर आइसोप्रीन Pathway, दो नाम से इसको जाना जाता है। ठीक, बात करते हैं इसमें एक पॉइंट आप लोग और भी लिख सकते हैं जो कि देखिए by the AMP pathway the synthesis of terpenoid and steroid synthesis होता है। तो amp pathway में दो सिंथेसिस होता है, एक टर्पिनोनॉइड होता है, एक स्टेरॉइड होता है। टर्पिनोनॉइड को आइसोप्रीन कहते हैं जिसका यूनिट होता है सी फाइव। सी फाइव जो होता है इसको आइसोप्रीन कहते हैं। सी फाइव देखिए थोड़ा सा हिंदी में आप लोग को समझने के लिए यहाँ पे लिख दिया हूँ, तो आप लोग इसको थोड़ा सा पढ़ लेना तो आप लोग को समझ में आ जाएगा। देखिए amp pathway पूछ रहा है 7 से 10 नंबर में, तो आप लोग सीधा सीधा Pathway बना देंगे तो तैयार होने में और नंबर मिलने में थोड़ा सा दिक्कत रहता है। तो एक दो पॉइंट अगर इसके बारे में लिख देंगे तो बहुत ही अच्छी बात होती है। ठीक, टर्पिनोनॉइड के दो सिंथेसिस होते हैं, टर्पिनो सॉरी amp pathway के दो होते हैं, टर्पिनोनॉइड स्टेरॉइड। तो टर्पिनोनॉइड को आइसोप्रीन कहते हैं जिसका यूनिट 5 होता है।
फाइव कार्बन होता है, फाइव कार्बन को हम लोग कहते हैं आइसोप्रीन कंपाउंड। ठीक, अब देखिए जब दो C five carbon and C five carbon आपस में ऐड होते हैं, अटैच होते हैं, तो उसे कहते हैं मोनोटर्पिनोनाइड। मीन्स जब सी फाइव सी फाइव मिलके सी टेन हो जाएगा तो इसे हम लोग कहेंगे मोनोटर्पिनोनाइड। और ट्वेंटी सेवन सॉरी जब सी फिफ्टीन हो जाएगा तो इसे बोलेंगे सेक्रीटेरपिन। अब सी ट्वेंटी हो जाएगा तो इसे डाई डाइटरपिन बोलेंगे, डाइटरपेन बोलेंगे। उसके बाद सी थर्टी होगा तो इसे ट्राइटरपेन बोलेंगे। सी फिफ्टी हो जाए, फोर्टी हो जाएगा तो इसे बोलेंगे टेट्राटेनाइड। ठीक, समझ में आ रहा है आप लोग को। सी फाइव जब रहेगा तो इसे आइसोप्रीन बोलेंगे। सी टेन जब हो जाएगा, सी फाइव सी फाइव दो बार आ जाएगा तो सी फाइव सी फाइव मिल के सी टेन हो जाएगा। सी टेन को बोलेंगे मोनोटर्पिनोनाइड। अब सी फाइव सी फाइव तीन बार हो जाएगा, it mean C fifteen हो जाएगा, तो सी फिफ्टीन को बोलेंगे सेक्रेटरपेन। ठीक, सी फिफ्टी है जब, सॉरी सी ट्वेंटी जब है इसे डाइटरपेन बोलेंगे, सी थर्टी है ट्राइटरपेन बोलेंगे, और सी फोर्टी है तो टेट्राट्रिप्टोनाइड बोलेंगे। ठीक, इट मीन्स जब कार्बन देखिए, और जो स्टेरॉइड होता है जब कार्बन की संख्या ज़्यादा हो जाता है तो वो आपस में मिलके एक स्टेरॉइड बना लेते हैं, जो कि यही दोनों इसके सिंथेसिस हैं। तो ये इतना आप लोग को प्रोसेस पता चल गया होगा। उसके बाद बात करते हैं amp pathway होता क्या है, amp pathway कैसे कैसे होते हैं, उसमें एक एक पॉइंट ट्रिक के हिसाब से याद करेंगे। लेकिन इतना आप लोग को पता चल गया, amp pathway सबसे पहले डिस्कवर्ड किया गया था कितने सन में, 1950 में डिस्कवर्ड किया गया था, after the knowledge, after the knowledge of radioactive isotope. ठीक, दूसरा पॉइंट इसमें लिखेंगे by the MP pathway the synthesis of terpenoid and steroid synthesis. ठीक, ये दोनों सिंथेसिस इसमें दिया गया है, ये बहुत ज़रूरी होता है, ये पूछा जाता है आप लोगों को जीपैट के एग्जामिनेशन में बहुत बार पूछा गया है। सी फाइव क्या होता है, आइसोप्रीन कंपाउंड होता है। सी टेन क्या होता है, ये होता है मोनोटर्पिनोनाइड। ठीक, amp pathway के इसको इस नाम से भी जाना जाता है, टर्पिनोनाइड एंड आइसोप्रीन पाथवे के नाम से जाना जाता है। ठीक, तो amp pathway कैसे होता है, acetate Pathway कैसे होते हैं, उसके बारे में चलिए अब देखते हैं। अब देखिए acetate Pathway जो होता है, अगर आप लोग इसको इजी लैंग्वेज में याद करने की कोशिश करेंगे तभी ये तैयार होगा, हार्डली में लेंगे तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा इसके रटने में आप लोग को। देखिए acetyl C O A and acetyl C O A दोनों सेम है। अब ये दोनों आपस में मिलके कैल्शियम कंडेंसेशन होगा तो ये दोनों मिलके बनाएंगे एसिटो एसिटिल सी ओ ए, ठीक, कोएंजाइम। ठीक, तो acetyl C O A and acetyl C O A के कैल्शियम कंडेंसेशन होगा तो हमारा बनेगा एसिटिल एसिटो एसिटिल सी ओ ए। ठीक, अब इसका होगा acetyl C O A aldol reaction होगा, एल्डाल रिएक्शन के प्रेजेंस में होगा तो हम लोग का बनेगा B hydroxy B methyl Glutaryl C O A H M G C O A ठीक। उसके बाद हम लोग का रिडक्टेज होगा in the presence of H M G C O A N A D P H two, तो हम लोग का बनेगा मेवलोनिक एसिड, ठीक। मेवलोनिक एसिड हम लोग का, मेवलोनिक एसिड से हम लोग का फास्फोराइलेशन होगा तो हम लोग का बनेगा five pyrophosphate three phosphomalonic acid. आप लोग थोड़ा स्ट्रक्चर को साइड में रखिए। अब इसको देखिए, ये दोनों मिलके हम लोग का एसिटो एसिटिल सी ओ ए बना, फिर एसिटिल एसिटो सी ओ का एसिटिल होगा, एसिटिल सी ओ होगा in the presence of aldol condensation की प्रेजेंस में होगा तो हम लोग का beta hydroxy B methyl glutaryl C O A and ये इसको शॉर्ट वर्ड में बोल सकते हैं H M G C O A हम लोगों का बनेगा, ठीक। उसके बाद हम लोग का होगा reductase in the presence of H M G C O A होगा। उसके बाद तो हम लोग का इससे बनेगा मेवलोनिक एसिड। मेवलोनिक एसिड का हम लोग का फास्फोराइलेशन होगा तो बनेगा five phospho pyrophyrate phosphate sorry five pyrophosphate three phosphomalonic acid, ठीक। अब five pyrophosphate and three phosphomalonic acid का डीकार्बोक्सिलेशन होगा in the presence of carbon dioxide, तो हम लोग का इससे बनेगा थ्री आइसो पेंटिल पायरोफॉस्फेट, इसको शॉर्ट वर्ड में बोल सकते हैं आईपीपी। इसका होगा आइसोमरेज, इसका आइसोमरेज जब होगा तो हम लोग का बनेगा three three dimethyl alkyl pyrophosphate, इसको शॉर्ट वर्ड में बोल सकते हैं three three D M A P P, ठीक। इससे हम लोग का बनेगा, तो इससे हम लोग का बनेगा गेर्नुअल पायरोफॉस्फेट, जिसको शॉर्ट वर्ड में हम लोग बोल सकते हैं जी पी पी, ठीक। उसके बाद हम लोग बात करते हैं जनरल गेर्नुअल पायरोफॉस्फेट से हम लोग का आईपीपी होगा, तो इससे हम लोग का बनेगा सी फिफ्टीन फेर्नसिल पायरोफॉस्फेट। अब सी फिफ्टीन क्या है, सी फिफ्टीन के बारे में अभी हम लोगों ने डिस्कस तुरंत किया है। अब सी फिफ्टीन का क्या नाम है आप लोग को पता है? पता है? याद आया? नहीं याद आया? तो देखिए सी फिफ्टीन का नाम है सेक्रीटेरपिन, ठीक। समझ में आ गया आप लोग का? यही चीज पाथवे में मैंने बताया है, जो कि यहाँ पे पहले ही आप लोग को समझा दिया है कि सी फाइव जो है इसको बोलते हैं आइसोप्रीन, सी टेन को मोनोटर्पेनोइड, सी फिफ्टीन को बोलते हैं सेर्केट्रिफिन, सी ट्वेंटी को बोलते हैं हम लोग डाइटर्पिन, सी थर्टी को बोलते हैं ट्राइटर्पिन, सी फोर्टी को बोलते हैं टेट्रा टेट्रोनाइड, ठीक। वही चीज़ यहाँ पे आ गया है। अब वही चीज़ हम लोग का यहाँ पे बना है सी फिफ्टीन फेर्निसिल पायरोफॉस्फेट, इसको शॉर्ट वर्ड में बोल सकते हैं एफ पी पी। इसका आई पी पी होगा यहाँ पे तो बनेगा जनरल ग्रेनुलाइल पायरोफॉस्फेट, जो कि सी ट्वेंटी है डाइटेरफिन, ठीक। सी टेन जो है वो है मोनो डाइटेरफिन, सॉरी मोनोटेरपेनॉइड है, और जो सी ट्वेंटी है उसको डाइटेरपेन बोलते हैं। ये आप लोगों को मैंने पहले ही बता दिया है। अब सी थर्टी आ गया है, सी थर्टी को हम लोग बोलते हैं ट्राई टेरपेनॉइड। और सी फोर्टी जब आएगा, सी फोर्टी को हम लोग क्या बोलते हैं, सी फोर्टी को हम लोग बोलते हैं टेट्रा टेरपेनॉइड। ठीक, समझ में आ गया। सी थर्टी जब हम लोग का हो गया, सी थर्टी के बाद जितना ज़्यादा होने लगेगा तो हम लोग का सीधा सीधा बन जाएगा स्टेरॉइड। जब ज़्यादा कार्बन आपस में इकट्ठे हो जाएंगे तो मैंने बताया उसी से मिलके हम लोग का बन जाता है सीधा सीधा स्टेरॉइड। ठीक, और यहाँ पे सी ट्वेंटी कार्बन जो आ गया है तो इसको डाइटरपेन बोलते हैं। डाइटरपेन से हम लोग का बनेगा C twenty five steroid terpenoid. उसके बाद होगा हम लोग का टेट्रा पेंटोनाइड सी फोर्टी। ठीक, सी फोर्टी को हम लोग बोलते हैं सी फोर्टी बनेगा हम लोग का टेट्रा टर्पेनोनाइड, जिसको बोलते हैं कैरोटेनॉइड रबर बन जाएगा। तो यही शॉर्टकट हम लोग का है। देखिए ज़्यादा बड़ा नहीं पाथवे है, पाथवे एक पेज में ही है, बहुत ही छोटा है। अगर आप लोग याद करेंगे तो एक ही बार में बहुत ही आसानी से याद हो जाएगा, ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो देखिए बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, इसको अपने लैंग्वेज में अगर आप लोग याद करेंगे तो बहुत ही आसान तरीके से ये याद हो जाएगा। बस एक पेज का भी नहीं है ये pathway, acetate acetate mevalonate pathway बहुत ही छोटा है। अगर इसको आसानी से याद करेंगे तो बहुत ही आसानी तरीके से एक बार में ही याद हो जाएगा। बस आप लोग कोशिश करना कि सबसे पहले आप लोगों को ये याद हो जाए, acetyl C O A, acetyl C O A से हम लोग का बनेगा एसिटो एसिटिल सी ओ ए। उसके बाद हम लोग का एसिटिल सी ओ ए का एल्डॉल कंडेंसेशन रिएक्शन होगा तो हम लोग का बनेगा B hydroxy B methyl glutarate C O A, इसको शॉर्ट वर्ड में बोल सकते हैं H M G C O A बनेगा। H M G C O A का हम लोग का होगा, H M G C O A का होगा फिर से रिडक्टेज, तो हम लोग का बनेगा मेवलोनिक एसिड। मेवलोनिक एसिड का फास्फोरिलेशन होगा तो हम लोग का बनेगा five pyrophosphate three phosphomevalonic acid. तो इसका हम लोग का होगा decarboxylation in the presence of carbon dioxide, तो हम लोग का बनेगा three isopentyl pyrophosphate, short word में बोलेंगे इसको आईपीपी। आईपीपी का आइसोमेरेज होगा तो हम लोग का बनेगा three three dimethyl aryl pyrophosphate, इसको शॉर्ट वर्ड में बोल सकते हैं, हम लोग का बनेगा डीएमएपीपी। ठीक, डीएमएपीपी का हम लोग का आईपीपी होगा तो बनेगा ग्रेनुअल पायरोफॉस्फेट। ग्रेनुअल पायरोफॉस्फेट से हम लोग का बनेगा सी फिफ्टीन फेर्निसिल पायरोफॉस्फेट, ठीक, जो कि यहाँ पे दिया गया है। बहुत ही आसान है, ऐसे बनेगा आप लोग का, और यही है पूरा का पूरा एसिटेट मेलोनिक पेज पाथवे। ठीक, तो बात करते हैं सिलेबस का, unit first pharmacognosy second B pharmacy fifth semester वालों का हम लोग कितना क्या क्या कंप्लीट कर चुके हैं। तो देखिए यूनिट फर्स्ट का सिलेबस पूरा का पूरा यहाँ पे दिया गया है। वैसे आप लोगों को मैं सिलेबस अपने Website में दे दिया हूँ, जो लोग के पास सिलेबस ना हो तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, हमारे Handwriting नोट्स का जो दिख रहा होगा वहाँ से आप लोग जाके और पूरा का पूरा नोट्स और सिलेबस कलेक्ट कर लीजिए। तो देखिए स्टडी बेसिक मेटाबॉलिक पाथवे हो चुका है, फॉर्मेशन डिफरेंट सेकेंडरी मेटाबोलाइट ये सब बहुत पहले हो चुका है, through their pathway. Shikimic acid pathway के ट्रिक मैं बहुत पहले ही ला चुका हूँ, वो अगर आप लोग ना देखे हो तो जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसका आप लोग को सिकमिक एसिड पाथवे का मिल जाएगा। उसके बाद acetate pathway, acetate pathway का आज हम लोग कंप्लीट कर लिया है। लास्ट जो बच रहा है एमिनो एसिड पाथवे, इसको बहुत ही ईजी लैंग्वेज में मैं लेके आने वाला हूँ अगले लेक्चर में, ठीक। उसके बाद एक लेक्चर में इसको पूरा का पूरा कंप्लीट कर दूंगा। अगर वीडियो आप लोगों को आजकल अच्छा लगा हो, ये ट्रिक पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, जिससे हमारे नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सीधा आपको होम पेज पे ही मिल जाए, ज्यों शेड्यूल लगे, ठीक। कहीं पे खोजना भी नहीं पड़ेगा, आप लोग को होम पेज पे ही तुरंत मिल जाएगा और तुरंत आप लोग लेक्चर को अटेंड कर लेना, ठीक। तो चलिए, thanks for watching my video, like comment share and subscribe this channel.